नमस्कार दर्शकों, आज सभी का हमारी चनल पर बहुत बहुत स्वागत है रविवार के दिन सरल उपाय हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं यहां उपाय आप आज माएंगे तो आपको हर छेत्र में सफलता ही सफलता प्राप्त होगी भासकर याने रवी सूरज को सभी तरह से शुब माना जाता है सूरज की आति किर्णों से अगर कोई कुछ मांगे तो उसकी हार्दिक इक्षा जरूर पूरी होती है यदि कोई किसी भी कार में सफल होना चाहता है तो वह सूरे से प्रातना करे सूरे विष्णु का स्वरूप है इसलिए सूरे की पूजा करें सुभा सूरे को अर्थ देदना चाहिए और वह उत्तमाना गया है सुक सांती के लिए हरी वश पुरान का पाट करना चाहिए तामे के दो बराबर टुक्रे ले इनमें एक को मन में कोई भी संकल्प लेकर बहते हुए पानी में बहा दें आपका संकल्प जरूर पूरा होगा दूसरा टुक्रा हमेशा अपनी जेब या पर्स में समाल कर रखें हिर्दय से लगा कर रखें आप अपने उपर वाली जेब में भी रख सकते हैं अगर आपको आँखों की तकलीफ जूटे आरोपी या धन हानी से तांबा या गेहूं का दान करना चाहिए कोई भी नुकसान हो रहा हो या ऐसा कोई रोग लगा हो कोई इलजाम लगा हो तो आप यह उपाए आजमा सकते हैं यदि बहुत टाइम से आपको कोई कारे अटका हुआ है उस कारे के लिए आप बार बार जाते हैं लेकिन आपका कारे नहीं हो पाता है आपको वाँ से निराशा ही आसिर होती है उसके लिए आपको एक उपाय करना है गेहू और गुड को लाल कपड़े में बांध लें को उच्च करने के लिए बहते हुए जल में गोड और चावल को प्रभाइद कर दें ऐसा करने से आपके बिगड़ते काम बन जाएंगे अब जिस कारे के लिए जा रहे हैं वह पूरे होंगे एक विशेश उपाय अगर आप कोई भी काम शुरू करने से पहले गोड या मिठ हाई खाकर जाते हैं तो आपको हर कारे में सिद्धी प्राक्त होगी आपका कार हमेशा सिद्ध होगा आप यह सब उपाय रविवार के दिन आज माएं अगर आप रविवार के दिन इन उपायों को करके रख लें और किसी अन्य दिन आपको कहीं जाना है तो इन उपायों को पहले कर ले और रविवार के दिन पहले कर ले और फिर आप दूसरे अन्ने दिन वह कारे के लिए जाएं ऐसा करने से आपके सभी कारे सिद्ध होंगे और आपको हर छेत्र में सफलता ही सफलता मिलेगी तो दश्यकों हमारे द्वारा जो भी उपाय बताये जाते हैं कहीं को सार्थक और सुक में बनाएं दोस्तों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर लीजिएगा बगल में बैल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करकर और पर क्लिक कीजिएगा ताकि हम जब भी कोई उपाय डालें आप तक सबसे पहले पोची